और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें उन्हीं लड़कियों को दिखाया जाता है, जो नोबुरा की फ़ोटोज़ को देखते हुए कहते हैं, वो कितना फनी लग रहा था, उसका चेहरा तो देखने लायक था। फिर उनमें से एक लड़की एक फ़ोटो को उठाते हुए कहती है, अब वो ओनिजुका से कभी भी बात नहीं करेगा। अब हमें पता चलता है वो सब कैरियोके में है। तभी वहाँ एक लड़की आती है जो उसे माइक देते हुए कहती है, तुम्हारी बारी आ गई है। तब वो लड़कियाँ उसे देखकर शॉक्ड होती है। तभी वो लड़की अजीब सी शक्ल बनाते हुए कहती है, ये मैं हूँ। ये सुनकर वो तीनों लड़कियाँ समझ जाती है कि आखिर वो है कौन। दरअसल वो ओनिजुका होता है, जो लड़कियों के कपड़े पहनकर आया होता है। फिर वो तीनों लड़कियाँ एक कोने में जाके खड़ी हो जाती है और उससे पूछती है, आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? और तुमने ऐसे कपड़े क्यों पहने हैं? और तुम यहाँ पर कॉकरोच की तरह कैसे आ सकते हो? ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, तुम कॉकरोच कैसे बोल रही हो? तुम सबने एक लड़के की फ़ोटो ली है, वो भी उसे नेकेड करके। तुम तीनों ने बहुत बड़ा अपराध किया है। ये सुनकर वो तीनों लड़कियाँ बोलती है, नहीं तो हमने कुछ भी नहीं किया। फिर वो तीनों इनोसेंट बनने की कोशिश करती है। तब ओनिजुका नोबुरा का नाम लेते हुए कहता है, नोबुरा, अंदर आओ। और फिर जैसे ही नोबुरा अंदर आता है, उसे देखकर वो तीनों लड़कियाँ गुस्सा होने लगती है और उसे बोलते है, नोबुरा, अब तू देखते जा, तेरी पूरी फ़ोटो टाउन में फैल जाएगी। तब ओनिजुका एक अलग ही ड्रेसअप करते हुए कहता है, ठीक है तो अब बदला लेने का टाइम आ चुका है। ये सुनकर वो तीनों लड़कियाँ नोबुरा को साइड करके भागने की कोशिश करती है, लेकिन तभी ओनिजुका उनके सामने आ जाता है और फिर हम देखते हैं कि ओनिजुका ने उन तीनों लड़कियों के हाथ ऊपर करके बाँध दिए होते हैं। फिर ओनिजुका उन्हें देखते हुए कहता है, नोबुरा, ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना? अब हम देखते हैं कि ओनिजुका ने लिटरली उन लड़कियों के अंडरवेयर पर सॉरी लिखा होता है। वेल एक तरह से देखा जाए तो इसे असॉल्ट कहते हैं, लेकिन ओनिजुका हमारा दोनों जेंडर को सेम ट्रीट करता है। फिर उनमें से एक लड़की बोलती है, अब तुम क्या करने वाले हो? तब ओनिजुका उसकी फ़ोटो खींचता है। फिर वो नोबुरा के फ़ोटो को सामने रखते हुए कहता है, ठीक है, अब तुम सबने अपना सबक सीख लिया। और फिर वो नोबुरा के फ़ोटोज़ को फाड़ देता है। तब उनमें से एक लड़की रोते हुए कहती है, मैं एजुकेशन बोर्ड के पास जाऊँगी तुम्हारी शिकायत लेके। ये सुनकर ओनिजुका बोलता है, ठीक है, तुम्हें जहाँ जाना है जाओ, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता और ना ही मैं छुपने वाला हूँ। और उसके बाद वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। फिर रास्ते में आकर नोबुरा उससे बोलता है, टीचर, मुझे भूख लगी है, क्यों ना हम कुछ खा ले? तब ओनिजुका बोलता है, ठीक है, लेकिन क्या तुम्हारे पास पैसे है और क्या तुम मेरे पैसे पे कर सकते हो? ये सुनकर नोबुरा सोचता यार, मैंने इसे बोला था खिलाने के लिए, लेकिन ये मुझसे ही पैसे मांग रहा है। और अब हमें उन दोनों को ब्रिज पर दिखाया जाता है, जहाँ ओनिजुका उससे पूछता है, नोबुरा, क्या तुमने कैमरा पीछे ही छोड़ दिया? वैसे भी अब तुम पर निर्भर करता है, तुम उस फ़ोटो का क्या करने वाले हो? तब नोबुरा बोलता है, टीचर, मैं आपसे वादा करता हूँ, अब से मैं कभी भी अपने आप को मारने की कोशिश नहीं करूँगा। तब ओनिजुका बोलता है, नोबुरा, तुमने जो रामेन खिलाया था वो बहुत ही टेस्टी था। और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें नेक्स्ट मॉर्निंग के स्कूल का सीन दिखाया जाता है। तभी वहाँ पर एक गाड़ी आकर रुकती है और अब हमें टीचर को दिखाया जाता है जो बच्चों को क्लास में कर रही थी। तभी वहाँ पर एक लेडी आती है जो उनसे पूछती है कि चेयरमैन कहाँ पर है। ये देख कर मित्सुकी मैम सोचती है, आखिर ये है कौन? तब वो लेडी बोलती है, तुम मुझे नहीं जानती, मैं बोर्ड काउंसिल की चेयरपर्सन हूँ। मैंने सुना है ओनिजुका नाम का एक नया टीचर आया है जिसने मेरी बेटियों के साथ मिसबिहेव किया है। और वो लेडी लिटरली बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें वाइस प्रिंसिपल को दिखाया जाता है जो दो लोगों से माफ़ी मांग रहे थे। तब उनमें से एक आदमी बोलता है, देखिए सर, ये आपका सेकंड कार था। तब वाइस प्रिंसिपल माफ़ी मांगते हुए कहता है, मुझे पता ये मेरा सेकंड कार था, लेकिन प्लीज़ मेरी हेल्प करो। दरअसल वो एल क्लेम करने आया था। तब वो आदमी बोलता है, लेकिन दो हफ्तों में दो कार, ये एक फ्रॉड की तरह लग रहा है। तब वाइस प्रिंसिपल बोलता है, प्लीज़ मेरी हेल्प करिए, अगले हफ़्ते फैमिली ट्रिप पर जाना है, प्लीज़ मुझे कैसे भी करके व्हाइट क्रिस्टा की ज़रूरत है। लेकिन वो दोनों आदमी उसे मना कर देते हैं इंश्योरेंस देने से और ये सीन यहीं कट होता है। फिर वाइस प्रिंसिपल स्कूल में बहुत ही गुस्से में एंट्री करता है और बोलता है, मेरी सारी मुसीबत की जड़ वो ओनिजुका है, उसे कैसे भी करके स्कूल से निकालना ही होगा। फिर वो गेट खोलते चिल्लाता है, ओनिजुका को निकालो। तभी उसे आवाज़ आता है, कोई बोल रहा होता है कि ओनिजुका को फायर करो अभी के अभी। ये बात वही बोर्ड काउंसिल वाली लेडी बोल रही होती है चेयरमैन के असिस्टेंट से। वो उन्हें कहते हैं कि ओनिजुका इतना बदतमीज टीचर है, उसने मेरी बेटी की अंडरवेयर की फ़ोटो खींची है, वो ऐसा कैसे कर सकता है, मैं तो उसे स्कूल में घूमने भी नहीं दूँगी, उसे अभी के अभी फायर करो। ये सब सुनकर असिस्टेंट परेशान होते हुए कहता है, चेयरमैन अभी यहाँ पर नहीं है। तब वो लेडी बोलती है, कहाँ पर है, जल्दी उन्हें बुलाओ। इधर बाहर हम मित्सुकी मैम और चेयरमैन को बात करते हुए देखते हैं, जहाँ मित्सुकी मैम कहती है, उनका ऐसा करने का कोई तो रीजन होगा, मैं जाकर उन्हें बुलाती हूँ। इधर चेयरमैन सोचती है, मुझे बिलीव नहीं हो रहा, उसने बोर्ड ऑफ़ काउंसिल से दुश्मनी ले ली है। फिर मित्सुकी मैम जल्दी से भागकर ओनिजुका के पास जाती है, जहाँ ओनिजुका आराम से चिल कर रहा होता है। उन्हें ऐसा देखकर ओनिजुका बोलता है, क्या हुआ, आप बहुत सीरियस लग रही हो, कहीं आप मुझे कन्फेस तो नहीं करने वाली। ये सुनकर मित्सुकी मैम बोलती है, बेवकूफों वाली बात करना बंद करो, आपको पता नहीं था उराहारा की मॉम बोर्ड काउंसिल की लीडर है। तब ओनिजुका बोलता है, छे, आप अपने आप को टीचर बोलती हो, एक टीचर जो बोर्ड काउंसिल से डर जाए उसे टीचर नहीं कहते। फिर वो अपने हाथ को दिखाता है जिस पर लिखा होता है टीचर फॉर लाइफ और कहता है, देखो मैं आपको दिखाता हूँ बोर्ड ऑफ़ काउंसिल को कैसे हैंडल करते हैं। हम देखते हैं कि ओनिजुका का हाथ पूरा लाल होता है और सूज गया होता है। ये देखकर मित्सुकी मैम बोलती है, लेकिन आपको नहीं लगता आपका हाथ कुछ ज्यादा ही बड़ा है? तब ओनिजुका बोलता है, क्योंकि मैं स्ट्रांग हूँ, मैंने अभी एक हजार पुलअप्स, पाँच हजार पुशअप्स और दो हजार हिंदू स्क्वाट्स करे हैं। ये कहकर वो हंसने लगता है, लेकिन जैसे वो अपना हाथ देखता है तो खुद डर जाता है और फिर वो पुशअप करते हुए कहता है, मैं बहुत सारे पुशअप कर सकता हूँ, लेकिन मुझे पेन फील नहीं हो रहा। ये सुनकर मित्सुकी मैम बोलती है, अगर आपको पेन फील नहीं हो रहा तब तो आपके हाथ में प्रॉब्लम है। अब इधर हमें उसी लेडी को दिखाई जाता है जो चेयरमैन से बोल रही होती है, देखो मैं इस हादसे को बर्दाश्त नहीं कर सकती, आपको उसे निकालना ही होगा। तब चेयरमैन बोलती है, ठीक है मैं आपके बात को समझती हूँ, लेकिन मुझे सबसे पहले ओनिजुका से बात करनी होगी। लेकिन तभी वहाँ मित्सुकी मैम आती है जो उन्हें बताते हैं कि ओनिजुका सर को हॉस्पिटलाइज किया गया है क्योंकि उनके हाथ में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ये सुनकर प्रिंसिपल बोलती है, फिर तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, पहले उन्हें ठीक होना होगा। तब वो लेडी गुस्से में कहती है, फिर तो मुझे कल पीटीए मीटिंग करनी होगी जहाँ मैं सबको बताऊँगी कि ओनिजुका को स्कूल से निकालना ही होगा। ये कहकर वो लेडी वहाँ से चली जाती है। उनके जाते ही प्रिंसिपल बोलती है, वाह मित्सुकी, तुमने तो बहुत ही अच्छा बहाना बनाया है। तब मित्सुकी कहती है, नहीं ये सच है, उन्होंने अपना हाथ तोड़ लिया है। ये सुनकर प्रिंसिपल थोड़ा शॉक्ड होती है। अब हमें क्लास में बच्चों को बात करते हुए दिखाया जाता है, जहाँ ये पीले बाल वाला बंदा बोलता है, मैंने सुना है ओनिजुका ने तुम्हारा फोटो खींचा है। तब वो लड़की थोड़ा नोमुरा को देखती है और फिर उससे मुंह घुमाते हुए बोलती है, वो सच में बहुत ही बदतमीज है, उसका दिमाग एक मिडिल एज के बच्चे की तरह है और इस बार तो पक्का स्कूल से निकाल दिया जाएगा। ये सुनकर पीले बाल वाला भी खुश होते हुए कहता, हाँ इस बार तो उसे स्कूल से डिसमिस कर दिया जाएगा। इधर काकोजी ये सब सुन रहा होता है और चुपचाप वहाँ खड़ा होता है। अब हम वाइस प्रिंसिपल को देखते हैं जहाँ बहुत सारे टीचर उनके पास आकर उनसे पूछते हैं, क्या ओनिजुका को सच में स्कूल से निकाला जा रहा है? और यहाँ वाइस प्रिंसिपल बहुत ज़्यादा खुश दिख रहा था, लेकिन हम मिसुकी मैम को देखते हैं, जो बहुत ही उदास दिख रही थी। अब हमें काकोजी और नोबुरा को छत पर दिखाया जाता है, जहाँ नोबुरा बैठते हुए कहता है तुम्हें क्या लगता है ओनिजुका को स्कूल से निकाल दिया जाएगा? ये सब मेरी गलती है। ये सुनकर काकोजी बोलता है, वैसे भी अगर तुम्हारी गलती नहीं होती, तब भी एक ना एक दिन उसके हरकतों के कारण उसे स्कूल से निकाल दिया जाता। और ये सीन शिफ्ट होता है रियू की तरफ़, जो ओनिजुका का दोस्त है। वो कहता है, मुझे पता था, वो बहुत ही स्टूपिड है। तब मिसुकी उसे कहती है, मज़ाक करने का टाइम नहीं है, उन्हें सच में स्कूल से निकाला जा रहा है। तब रियू बोलता है, ये बिलीव करना बहुत ही मुश्किल है कि उसका एक हाथ टूट गया है, क्योंकि उसने पहले एक साथ सौ बंदों से लड़ाई की थी और उनसे जीत भी गया था, लेकिन इसका यहाँ पर हाथ कैसे टूट गया? ये कैसे हो सकता है? फिर वो जैसे उसके रूम के पास जाते हैं, जहाँ वो देखते हैं कि नर्स उसके रूम को लॉक कर रही है। फिर वो उससे पूछती है कि आखिर तुम ओनिजुका के रूम को लॉक क्यों कर रही हो? तब वो नर्स बोलती है, पता नहीं, वो बार बार ऐसी हरकतें कर रहा है और खुद से उठकर बाहर जा रहा है, इसलिए मैं उसे लॉक कर रही हूँ। और फिर वो नर्स जैसी गेट खोलती है, तब वो देखते कि ओनिजुका वहाँ पर नहीं है, वो खिड़की से कपड़े बाँध कर नीचे भाग चुका है। ये देखकर नर्स शॉक्ड होते हुए बोलती है लेकिन अभी तो हम फोर्थ फ्लोर पर है, वो खिड़की से कैसे भाग सकता है? और अब हमें ओनिजुका के क्लास के बच्चों को दिखाया जाता है, जहाँ पर ये पीले बाल वाला बंदा जिसका नाम मोराई है, वो एक गेम खेल रहा होता है और वो बार बार इस गेम में हार जाता है। तब वो सोचता है कि मैं इसे हरा कर ही रहूँगा, लेकिन वो बार बार खेलने के बाद भी उसे हार जाता है। तब वो गुस्सा होते हुए कहता है, इस गेम की दिक्कत क्या है? कहीं खराब तो नहीं है? तभी पीछे से ओनिजुका की आवाज़ आती है। ओनिजुका उसे कहता है, तुम कितने लेम हो, तुम्हें तो खेलना भी नहीं आता, तुम घर जाकर अपनी माँ का दूध पीकर सो जाओ, तुझे कुछ भी नहीं आता। ये सुनकर मोराई गुस्सा होते हुए कहता है, तू तो कम ही बोल, कल तुझे स्कूल से निकाल दिया जाएगा। तब ओनिजुका हँसते हुए कहता है, तुम्हें पता है टीचर होना कितना फन है। ये सुनकर मोराई गुस्सा होने लगता है और ये सीन शिफ्ट होता है उन्हीं लड़कियों की तरफ़, जहाँ बोर्ड ऑफ़ काउंसिल की बेटी बोलती है, तुम्हें पता है मेरी मॉम कितनी स्ट्रिक्ट है, वो उसे स्कूल से निकाल के ही रहेगी और जब वो उसे स्कूल से निकाल देगी तब हम उसे वापस से मारेंगे। और ये सब बोलकर वो हंसने लगते हैं। हम देखते हैं कि उनके ठीक पीछे कागोजी बैठा होता है और वो उन सब की सारी बातें सुन रहा होता है। और अब हमें बोर्ड ऑफ़ काउंसिल की पीटीए मीटिंग दिखाई जाती है, जहां वो लेडी बताती है कि ओनिजुका एक डिस्कस्टिंग टीचर है, वो एक यूजलेस है, उसने मेरी बेटी के साथ मिसबिहेव किया है, जिस कारण मेरी बेटी अब डिप्रेशन में है। ये सब सुनकर वहाँ बैठे सभी टीचर सोचने लगते हैं, ये ओनिजुका कितना बदतमीज टीचर है, वो एक बच्ची के साथ ऐसा कैसा कर सकता है। फिर वो लेडी बोलती है, हमें उसे अभी कभी स्कूल से निकालना होगा। तभी अचानक से गेट पर कोई लात मारकर आता है और वो आगे बढ़ने लगता है। फिर हम देखते हैं कि वो कोई और नहीं बल्कि ओनिजुका होता है, जो कि एक मंकी ड्रेस में आया होता है। उसे देखकर बाकी के टीचर सोचते हैं, क्या ये वही है, ये तो कहीं से भी इंसान नहीं लग रहा। फिर वो स्टेज पर जाते हुए बोलता है, वो सब तो बस मज़ाक था। फिर वो लेडी बोलती है, मज़ाक? तुम्हें पता भी है तुम अभी कौन से हालात में हो? तब ओनिजुका बोलता है, मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा काम है स्कूल को फन बनाना और मैं हूँ एकिची ओनिजुका। आपसे मिलकर अच्छा लगा। तब वो लेडी आगे की तरफ़ होते हुए कहती है, देखा आपने, ये कैसा टीचर है? क्या इसे टीचर बनने का हक है? तभी ओनिजुका अपने कॉस्ट्यूम से कुछ निकालते हुए कहता है, वेट ए मिनट, अगर आपने मुझे इस गेम में हरा दिया तो मैं जॉब को आराम से क्विट कर दूँगा। ये सुनकर वो लेडी उसे गेम पर हाथ मार देती है, जिसे पकड़ने के चक्कर में ओनिजुका नीचे गिर जाता है। और तभी वहाँ पर नोबुरा आता है, जिसे देखकर वो लेडी कहती है, बच्चे, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? यहाँ पर बच्चों का आना अलाउड नहीं है। तब नोबुरा अपने धीरे धीरे करके सारे कपड़े उतारने लगता है और कहता है, अगर आपको ओनिजुका को निकालना है तो निकाल दो, लेकिन एक बार मेरी बॉडी को देख लो। फिर वो दिखाता है कि उसके पूरे बॉडी पर चोट होता है। तब वो बताता है कि आपकी बेटी यानी अनको उराहारा ने मुझे हैरस और बुली किया है, क्योंकि मैं ओनिजुका के साथ घूमता था। और इसी कारण मैंने मरने की कोशिश की, लेकिन ओनिजुका ने मुझे बचा लिया। ये सुनकर मिसुकी समझ जाती है कि ओनिजुका का हाथ नोबुरा को बचाने के कारण टूटा था। तभी वो लेडी बोलते लेकिन तुम्हारे पास कोई प्रूफ है कि ये सब मेरी बेटी ने ही किया है? तब नोबुरा अपने बॉडी पर ड्राइंग्स और राइटिंग्स को दिखाते हुए कहता है, आप उसकी मदर हो तो आप उसकी राइटिंग तो पहचानती होगी। और तभी वहाँ ओनिजुका आकर नोबुरा को शर्ट पहना देता है और कहता है, thank you. तभी अचानक नोबुरा रोने लगता है। ये देखकर ओनिजुका उसे चुप कराने लगता है और तभी अचानक से स्कूल के स्पीकर में एक रिकॉर्डिंग चलने लगती है, जहाँ पर अनको बोल रही थी, अब मैं इसकी और भी ज़्यादा फ़ोटोज़ लूँगी और पहले से ज़्यादा हैरस करूँगी। अब रिकॉर्डिंग में दूसरी लड़की बोलती है, एनको, तुम्हारी मदर एक बोर्ड काउंसिल की प्रेसिडेंट है, ये यकीन करना कितना मुश्किल है है ना? तब एनको बोलती है हाँ मैं घर पर बहुत ही परफेक्ट तरह से रहती हूँ, लेकिन स्कूल में मेरा असली रूप तो तुम जानते ही हो। ये सब सुनकर वहाँ के सभी टीचर शॉक्ड होते हैं और वाइस प्रिंसिपल अलग ही शॉक्ड होता है। और इधर एनको की मदर चिल्लाते हुए कहती है, बस करो, अब मुझे नहीं सुनना। फिर वो एनको के पास जाकर कहती है, कह दो कि ये झूठ है, मुझे तुम्हारे ऊपर पूरा भरोसा है, मैं तुम्हें अच्छे से जानती हूँ। ये सुनकर एनको गुस्सा होते हुए कहती है, मॉम मज़ाक मत करो, मैं सबको इसलिए बुली करती हूँ क्योंकि आपने मुझे सिखाया है। तभी वहाँ ओनिजुका आते हुए उसे धक्का देते हुए कहता है, अब बच्चों की तरह हरकतें करना बंद करो और अपने पेरेंट्स को ब्लेम मत करो और फ्यूचर में कुछ ऐसे इंटरेस्ट ढूंढो जो तुम्हें अच्छा लगे, ना कि किसी को बुली करना। ये सब सुनकर एनको की मदर उसे लेकर वहाँ से जाने लगती है और जैसी एनको पीछे मुड़कर देखती है, तब ओनिजुका उसे देखकर स्माइल करता है। और अब हमें पता चलता है कि स्पीकर पर जो रिकॉर्डिंग चल रही थी उसे काकोजी ने चलाया था। दरअसल उसने कैफ़े में सब कुछ रिकॉर्ड कर लिया था। तभी वहाँ मिसुकी आती है जो काकोजी को कहती है, मुझे लगा ही था कि ये तुम हो, क्योंकि तुम इतने स्मार्ट जो हो। ये सुनकर काकोजी बोलता है, इसमें से आधा से ज़्यादा कंपोजिट है, यानी उसने मोस्ट ऑफ़ वॉइस को एडिट किया है। ये सब सुनकर मिसुकी उसे thanks कहती है ओनिजुका को बचाने के लिए। तब काकोजी कहता है, वैसे भी ये मेरा प्लान नहीं था, ये सब तो नोबुरा का प्लान था ओनिजुका सर को बचाने के लिए। और अब हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ टेरेस पर काकोजी और नोबुरा होते हैं। तब काकोजी उसे बोलता है, तुम्हें पता है ना, ओनिजुका एक ऐसा टीचर है जिसे रिप्लेस करने के लिए बहुत सारे टीचर है उसकी हरकतें ही ऐसी है। ये सुनकर नोबुरा बोलता है, लेकिन टीचर को रिप्लेस किया जा सकता है, लेकिन एक दोस्त को रिप्लेस कैसे करेंगे? नोबुरा की बातें सुनकर कागोजी को थोड़ा हिट होता है और इसीलिए वो उसकी हेल्प करने के लिए मान जाता है। और अब हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ काकोजी उस रिकॉर्डिंग टेप को मिसुकी मैम को देकर चला जाता है और ये सीन यहीं कट होता है। अब हमें प्रिंसिपल ऑफ़िस का रूम दिखाया जाता है, जहाँ प्रिंसिपल कहती है, मुझे अनको की मदर का कॉल आया था। उन्होंने कहा था कि अब वो टीचर को स्कूल से नहीं निकलवाना चाहती, इसलिए अब ओनिजुका को फायर नहीं किया जाएगा। और अब हमें ओनिजुका और नोबुरा को गेम खेलते हुए दिखाया जाता है, जहाँ नोबुरा उससे पूछता है, अब तो आपको स्कूल से नहीं निकाला जा रहा, फिर आप कल पढ़ाने क्यों नहीं आओगे? तब ओनिजुका बोलता है, तुम्हें पता है ना, मुझे चोट लगी है और इसलिए मैं इसका फ़ायदा उठाऊँगा और अपनी छुट्टियों को एंजॉय करूँगा। ये बोलकर वो दोनों हंसने लगते हैं और पीछे से मिसुकी मैम भी उन्हें देख रही थी। उनकी बातें सुनकर वो भी स्माइल करती है और इसी के साथ ही एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।